जैसे मजदूर तबका भी है, जबकि लिख रखा है गाड़ी में किसान सरकार ओनली।
जो खेती में काम कर रहा है वो तो किसान है।
हैं किसान यूनियन के जितने भी नेता हैं नहीं कि भाई थोड़े दिनों में इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ कहाँ था। ये कह रहे थे कि भाई रणदीप सिंह सुरजेवाला ने दस लाख रुपए दिए हैं,
भगाए जुत्ते मार मार का, जुत्तियां वहीं थी उनकी, जुत्तियां छोड़ कर बाद के मंदिर में लुके थे। और का चाबांगे ग्रांट नहीं, नहीं बाप किया ग्रांट।
अगर गाँव होगा तभी कुछ दे के जाओगे क्या सरकार में आया था।
गद्दार गद्दार।
Chadta Haryana देखने वाले सारे दर्शकों ने सोनू बुढ़ा खेड़ा अजय बुढ़ा खेड़ा की तरफ से प्यार भरी मीठी मीठी राम राम। आज आपकी मुलाकात करावेंगे किसी परिचय के मोहताज नहीं है, भारतीय किसान यूनियन चढूनी के राष्ट्रीय अध्यक्ष gurnam singh chaduni जी। चढूनी साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले तो Chadta Haryana आपको सलाम करा है, आपने किसानी के लिए बहुत कुछ कराया है, दिल में इज्जत है आपके लिए, हर पत्रकार का होगी मेरे हिसाब से, मारे मारा नहीं। चढूनी साहब, आपसे एक पूछ, बात पूछना चाहेंगे, आंदोलन, जबकि मैंने कई और भी किसान नेताओं से पूछी है यह बात, आंदोलन आपके अध्यक्षता में बहुत बड़े बड़े हुए हैं, जिस टाइम आप लोग इलेक्शन लड़ने की तैयारी करो नहीं, वो चीज़ वोटा में कन्वर्ट नहीं होने पाती है।
इसमें लोग, लोगों का कसूर नहीं है, इसमें, इसमें हमारा ही कसूर है, क्योंकि हमने जो प्रचारित कर दिया वो ये कर दिया कि हम अराजनीतिक हैं, अराजनीतिक, और ये बात लोगों के मन में पका दी।
हाँ।
अराजनीतिक जब कोई भी, आ, जब शुरू में खड़ा करते हैं उस संस्था को, तब उसकी ज़रूरत होती है।
हम्म।
जैसे उदाहरण के तौर पे बंसीलाल ने हरियाणा विकास मंच बनाया था।
हाँ।
हरियाणा विकास मंच शुरुआत की ताकि सारे जुड़ जाएं, उसके बाद उसको वोट में कन्वर्ट किया, हरियाणा विकास पार्टी बना दी उसकी। एक दूसरी चीज़, आप किसी भी आंदोलन का रिजल्ट देखो, आंदोलन होता क्या है? आंदोलन का मतलब होता है कि हम सरकार की जो पॉलिसियां हैं उनसे राजी नहीं है, वो पॉलिसियां बदलने की ज़रूरत है। और जब सरकार नहीं बदलती है, जो पॉलिसियां बदलने की मांग करने वाले लोग हैं, आंदोलन के बाद वो सत्ता में आते हैं।
हम्म,
आप कोई भी आंदोलन पिछले उठा के देख लीजिए, तो वो जो परिवर्तन था वो एक, एक मौका जो है अब की बार जो था वो हम ही ने खोया।
हाँ।
लोगों में लहर थी।
हम्म,
अगर पूरा एसकेएम ये फैसला लेता कि हम पंजाब में चुनाव, अ, जो है वो जाएंगे, पंजाब के चुनाव में पंजाब के लोगों को ही खड़े करेंगे, हम वहाँ पे खड़े नहीं होंगे, और, अ, साढ़े बारह महीने आंदोलन के बाद, साढ़े सात सौ मरने के बाद भी सरकार ने पूरी बात नहीं मानी है, अधूरी बात मान के उठा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये जो, अ, राजनीति है, आज की जो राजनीति है, इसमें बहुत बड़े बदलाव की ज़रूरत है। लोकतंत्र नाम की चीज़ नहीं बची है। जनता जो मांगती है वो लोकतंत्र को देना होता है, लोकतंत्र में वो बात माननी होती है।
तो पंजाब में सौ सीट से ज़्यादा इनकी आती, और अगर वहाँ पे किसान राज आता तो वहाँ पे ये अपनी मर्जी के कानून बना के वहाँ व्यवस्थित काम को करके दिखाते और फिर पूरा देश उस मॉडल को मांगता। अब आपके सामने पंजाब में बानवे सीट आई है आम आदमी पार्टी की, लेकिन साल बाद हालात देख लो,
हाँ जी। हाँ।
अब उनसे भी उनसे भी पंजाब राजी नहीं है। पहले से पंजाब राजी नहीं, दूसरे से, तीसरे से, चौथे से, पांचवें से किसी तरह राजी नहीं है और अपना लाना नहीं है, तो फिर इलाज क्या है जी?
हम्म। इलाज तो चढूनी साहब आप बताओगे, लोगों का मन में जागरूकता कैसे लाओगे कि वो किसान यूनियन के साथ जुड़े और इस मंच ने बहुत आगे तक लेके जाएं।
मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे अपनों का कसूर है। एसकेएम की जिसको हम बोलते हैं, उसके जो लीडर थे उन्होंने जितना आंदोलन लड़के पुण्य किया, उससे ज़्यादा एक बार में ही ये फैसला लेके पाप कर दिया कि जो चुनाव लड़ेगा उसको बाहर करेंगे।
हाँ।
उन्होंने नेगेटिविटी फैलाई, लोगों में नेगेटिविटी नहीं थी। लोग तो चाह रहे थे कि, कि हमारा अपना राज आए, मतलब बुद्धिहीनता की कोई सीमा नहीं है। अरे भाई, किसान का अपना राज ना आए इसके तो हम दुश्मन हैं।
हम्म।
अपना राज नहीं आना चाहिए, हम अराजनैतिक हैं और वोट हमारी है। सौ में से पैंसठ वोट किसानों की है, पैंतीस वोट जिस पार्टी के पास आ जाती है, सौ में से पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट वाले का राज आता है, पैंसठ परसेंट वाला भिखारी है और भिखारी रहेगा, गारंटी से कहता हूं कि भिखारी ही रहेगा जब तक ये राज नहीं छीनते।
चढूनी साहब एक बात और बताइए, भारतीय किसान यूनियन चढूनी ग्रुप की जितनी गाड़ियां हैं नहीं, सबका ऊपर एक स्लोगन लिख रखा है, अब की बार किसान सरकार, उसका फार्मूला बता दो।
उसका फार्मूला यही है कि अब की जो बार है वो किसान सरकार की जरूरत है। किसानों जागो, अपनी सरकार बनाओ। लोकतंत्र में एक ही तो चीज मिली कि वोट का अधिकार, और वोट हमने कह दिया हम प्रयोग नहीं करेंगे, फिर इससे बड़ी महामूर्खता क्या हो सकती है।
चढूनी साहब आपको लगता है कि वह अकेले किसान किसान ही किसान की सरकार बना देंगे या किसी और तबका की कोई ज़रूरत नहीं है, जैसे मजदूर तबका भी है, जबकि लिख रखा है गाड़ी में किसान सरकार ओनली।
देखिए, मजदूर का जो है वो हम डेफिनेशन गलत निकाल देते हैं।
हम्म।
एक्चुअली जो खेती है, जो किसान है, उसमें काम करने वाले टोटल के टोटल किसान माने जाते हैं सरकार की डेफिनेशन में, सरकार की डेफिनेशन में भी।
वो मतलब छत्ती छत्ती बिरादरी के लोग किसानी कर रहे हैं, किसानी जुड़ जरूर रहे हैं।
चाहे उसमें मछली पालने वाला है, उसमें मुर्गी पालने वाला है, उसमें मक्खी पालने वाला है, उसमें डेयरी वाला है, उसमें खेत में काम करने वाला मजदूर है, ये सारे जिनका जीवन यापन खेत से चल रहा है वो सारे किसान माने जाते हैं। अब आ, आप देखिए, अगर आप चालीस साल पचास साल पीछे जाओ, हम साजी लगाया करते थे, सीरी सीरी बोलते थे, साजी बोलते थे, नौकर नहीं, नौकर नहीं।
हाँ। हाँ हाँ।
हम खेती करेंगे, हमारे पास दस किले हैं तो आ, आ, हर दो किले का एक हिस्सा, पांच हिस्से उसके हो गए, छठा हिस्सा किसान का होगा, सातवां हिस्सा जो हमारे पास वो अलग। अब जितनी हमारे पास फसल होगी उसका सातवां हिस्सा उस मजदूर को जाएगा, जितनी भी फसल होगी, ठीक है। ये हमारा था सीरी सांझेदार, मजदूर नहीं थे।
बिल्कुल। हम्म,
हाँ, अलग बात है कि अब क्योंकि फसल सस्ती हो गई,
हाँ।
अगर उन्नीस सौ छियासठ साठ से लेके आज तक का हिसाब देखें, उन्नीस सौ सतासठ में सत्तर में मानिए ढाई क्विंटल गेहूं का एक तोला सोना था, आज पच्चीस क्विंटल गेहूं का एक तोला सोना है। यानी उस अनाज की कीमत कम होगी, इसलिए उनको सीरी लगना सज्जी लगना पड़ता नहीं खाता, इसलिए उन्होंने ये शुरू कर दिया कि नहीं हमें तो ये बताइए महीने कितने देंगे, ठीक है। तो वो तो अब उससे मतलब वो जो है हमारा हिस्सा है खेती का, वो किसानी में आते हैं। मजदूर अलग चीज़ है, मजदूर तो वो है जो कहीं ऐसी जगह जाके मजदूरी कर रहा है जैसे किसी फैक्ट्री में कर रहा है, वहाँ का मजदूर तो उसको तो मजदूर मान गए, जो खेती में काम कर रहा है वो तो किसान है।
हाँ।
पैंसठ परसेंट तो वही है।
एक आरोप और लग गए हैं किसान यूनियन के जितने भी नेता हैं नहीं कि भाई थोड़े दिनों में इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ कहाँ तक हैं, कोई गिफ्ट देवे है या अपनी मेहनत लिया है, कैसे आ रही हैं? और ये चहल साहब पर भी आरोप लगे हैं।
देखिए, आती हो आती होंगी। चहल साहब का तो बेटा बाहर गया हुआ, उसने बाहर से भेजी है। अब ये इल्ज़ाम लगाने वाले तो घर बैठे इल्ज़ाम किस तरह लगा दें। अब आ, मैं अपना उदाहरण आपको दे देता हूँ कि आ, हमारी दो तिहाई ज़मीन बिक चुकी है। मेरे पास पंद्रह किले ज़मीन थे मेरे हिस्से में, भाई बांड में, अब पाँच किले रह गए हैं, दस बिक चुके हैं। लेकिन फिर भी कोई बकवास काटे कि हाँ जी ये तो सौ करोड़ ले गया, तो पचास करोड़ ले गया, तो दस करोड़ ले गया, गाड़ियाँ ले गया, ये ले गया, वो ले गया, वो उस बकवास का तो कोई इलाज नहीं है। मैं तो कहता हूँ जितनी मेरे पास थी मेरी उतनी तो पूरी कर दो, बाकी तुम ले जाना।
<laughs> चूड़न साहब, एक आरोप और लगे थे आप किसान आंदोलन में, ये कह रहे थे कि भाई रणदीप सिंह सुरजेवाला ने दस लाख रुपए दिए हैं, उस बात में कितनी सच्चाई थी?
दस लाख? <laughs> पहली बात तो ये है,
वो डोनेट करे थे उन्हें आंदोलन में या दिए थे, क्या सिस्टम है, या नहीं दिए थे, उस बात को क्लियर कर दो।
नहीं नहीं नहीं, एक रुपया नहीं दिया, ना हमने लिया और ना उसने दिया, एक रुपया सिंगल भी। और जितने हमारे पास पैसे हमने टोटल की रसीद दी।
हम्म,
एस के एम पे वहाँ स्टेज पे कितना है मेरे को नहीं पता,
हम्म,
लेकिन हमारे पास जो पैसा है उस हर पैसे की हमने रसीद काट के दी। हाँ, एक इनका लीडर आया था, वो एक लाख रुपए देना चाह रहा था,
हम्म,
दिग्विजय सिंह है मध्य प्रदेश से पूर्व मुख्यमंत्री, वो हमारे जो जहाँ हमारा टेंट था वहाँ आया था, वो एक लाख रुपए देना चाह रहा था, मैंने उसको भी हाथ जोड़ लिए थे कि नहीं, हम राजनेता से पैसा नहीं लेंगे।
हाँ।
एक रुपया हमने किसी राजनेता से नहीं लिया, किसी से भी नहीं लिया, खाली कांग्रेस वाले किसी से की बात नहीं है, एबीसी किसी से भी नहीं लिया।
हम्म।
हाँ, स्टेज पे किसी ने दे दिया वो मेरे को नहीं पता, उसका हिसाब किताब मेरे पास नहीं था।
एक सवाल हो रहा है चढ़ूनी साहब मेरा, जबकि मैंने और भी कई किसान नेताओं से यह बात पूछी है, जब किसान यूनियन के सबके मुद्दे एक है नहीं, जितने संगठन है वो एक झंडा एक झंडा नीचे इकट्ठे क्यों नहीं होते हैं, अलग अलग क्यों है?
नहीं, मुद्दे भी एक नहीं है।
अच्छा,
मुद्दे आप देखो, नहीं नहीं नहीं, बहम है, बहम है।
मुद्दे तो किसानी को लेके नहीं है सभी के चढ़ूनी साहब। अच्छा, हाँ, इस बात करो आप क्लियर करते हो।
हाँ, आप देखिए, जब पिछला वाजपेयी का राज था तब कुछ लोग डब्ल्यूटीओ के समर्थन में थे, कुछ लोग डब्ल्यूटीओ के विरुद्ध में थे।
हम्म। हम्म।
किसान संगठनों की बात कर रहा हूँ,
हम्म।
ठीक है। जो शरद जोशी था वो डब्ल्यूटीओ के पक्ष में था और उसी वक्त मैं अलग हुआ था, उस मैं उसके साथ था पहले, आ, लेकिन जब मेरे को पता लगा किसान विरोधी काम कर रहा था, मैं अलग हो गया, मैंने अपनी अलग बना ली 2004 में आके।
हम्म।
तो ये विचारधारा का अंतर है। अब आप इस आंदोलन में देखिए, इस आंदोलन में कई लोग वो थे जो कहते थे ये कानून ठीक है,
हम्म। हम्म।
कई लोग कहते थे ये कानून गलत है।
हाँ।
एक चीज़। दूसरी चीज़, ये कारण हो विचारधारा। दूसरी चीज़ कि अलग अलग एरिया में अलग अलग फसलें हैं, अलग अलग फसलों के हिसाब से अलग अलग यूनियन है।
हम्म।
अब जैसे गन्ना उत्पादक एसोसिएशन है, हर मिल की अलग अलग है।
हम्म।
या अब हमारा एरिया है, हमारे एरिया में बाजरा नहीं तो बाजरे वाले किसान क्या करेंगे, उनको तो अपनी अलग ही बनानी पड़ेगी।
हम्म।
तो ये कारण है कि यूनियनें बहुत सी हो जाती हैं। दूसरी चीज़, फिर किसी ना किसी पे, जैसे एक परिवार है, एक परिवार में एक बाप के चार बेटे हैं, अब हम कहें वो चारों इकट्ठे क्यों नहीं रहते भाई?
हम्म।
अगर वो चार इकट्ठे रहें तो चार ट्रैक्टरों की जरूरत नहीं है, एक में ही काम चल जाएगा, लेकिन फिर भी नहीं रहते, क्योंकि आपस में कहीं ना कहीं विचारधारा का कहीं ना कहीं तालमेल का फर्क पड़ता है। ये प्रकृति का है।
2024 नज़दीक लगने लग रहा है और आपने सरकार के खिलाफ बड़ी बुलंद आवाज़ उठाई है। आज लग जितने आंदोलन करे हैं आपने बहुत मजबूत करे हैं। आपने क्या लगा है बीजेपी दोबारा आवेगी? लोग रुके मारे हैं जबकि बीजेपी ने हिलाने वाला कोई नहीं है। आपकी नज़र में आपकी की पॉलिसी है?
देखिए, बीजेपी को हिलाने वाले तो बहुत से हैं, लेकिन एक जो बहुत ही क्रूर नीति, अति गुलाम नीति जो आ गई है, जिसके लिए सारे अपोजिशन को, सारे देश को एक हो जाना चाहिए, वो ये है कि जो भी उभरता है, जो भी इनको ये लगता है कि ये राज छीन सकता है, उसी के परिवार पे कोई ना कोई मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है।
हम्म। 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 हाँ।
आप टोटल देश के नेता को ले लो, जितने बड़े बड़े नेता हैं सबको लपेट दिया।
बिल्कुल।
अब आम आदमी पार्टी वाला था उसको भी लपेट दिया, केजरीवाल के पीए को भी जो है वो बात के लिए बुला रहे हैं, केसीआर जी की बेटी पे जो है वो उसको भी लपेटे में ले रहे हैं, उसका जो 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 उसका सीईओ था उसको लपेटे में ले रहे हैं।
हाँ हाँ।
ऐसे ही सुना है अखिलेश पे भी कहीं उसको डरा रहे हैं, और मायावती डरा के कोने में लगा दी है, ममता डरा दी है, महाराष्ट्र में आप देखो क्या हाल है। तो मतलब टोटल के टोटल नेता, जो हमें पता चला है कि एक हज़ार नेताओं की फाइलें तैयार हैं। इसलिए देश गुलाम तो अब होगा। अब सारे अपोजिशन को इकट्ठे हो जाना चाहिए। मेरा राज आएगा, मेरा राज आएगा, इसको छोड़ के पहले ये सोचना चाहिए कि इस देश को इस गुलामी से बचा लें। सबको जो बीजेपी को हरा सकता हो, जिस पार्टी का हरा सकता हो, उसके साथ सब लग जाएं, अलग अलग सीट पे अलग अलग।
अच्छा सुनील साहब, एक बात आप बार बार कहो कि बीजेपी जेजेपी वालों को गांव में नहीं घुसण दो, जबकि किसान आंदोलन में भी ये लोग अपने प्रोग्राम करने में सक्सेस रहे थे।
ना कोई सक्सेसर रहे, भगाए जुत्ते मार मार का सक्सेस कहा रहे थे।
अच्छा,
कहाँ बढ़न दिए ने भाई,
बहुत से प्रोग्राम करके, जैसे दुष्यंत जी उचियाना में भी कर गए थे, कर कर सिंधु गांव में आए थे वो।
कहाँ कहाँ बढ़न दिए? कहीं जुतियां छोड़ कर तो भाजे कई जगह थे, वो खट्टर उतरा था वहाँ जो उसके मंत्री थे, कैमला वहाँ मंत्री बैठे थे स्टेज पर, जुतियां वहीं थी उनकी, जुतियां छोड़ कर बाज के मंदिर में लुके थे।
आ, अच्छा जी।
और तो हम इतने कहाँ थे बन्ना भाई, किसी बात नहीं ठाना, हम तो इतना रोक कर रखा थे, पर लोगों के अंदर क्रोध इतना था, कहाँ घुसने दिए, एक जगह भी नहीं घुसने दिए।
हम्म। लेकिन गांव में जो लोग हैं नहीं, वो ये बात कहते हैं अगर कोई नेता गांव में नहीं घुसण देवांगे नहीं कि ग्रांट ग्रांट कैसे देगा जाएगा, अगर गांव में होगा तभी कुछ देगा जाएगा।
और का चाबांगे ग्रांट नहीं, नहीं बाप किया ग्रांट, खावांगे ग्रांट ना ने, ग्रांट तो लोगों की होगी, फिर और चाबांगे ना उनना ना दो, फिर देख लियो अगले बार, अगले बार आओ और तसल्ली करो।
हाँ लोग आगे बिल्कुल क्यों करके जाते हैं।
ग्रांट उनकी है, ग्रांट हमारी है, टैक्स हम दे रहे हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
मैं तेल पवा रहा गड्डी में, तेल पवा रहा मैं, या मान लो मैं तेल तेल पा मेरा करीब चार हजार का तेल रोज लग जा,
हाँ हाँ। हाँ जी।
ठीक है, और मैं तेल तेल पा दो हजार रुपये रोज टैक्स दे रहा, फिर किसका जीवा?
हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल।
सरकार के बाप का है।
आम आदमी का है।
आप तेल पवा रहे आप भी टैक्स दे रहे, नहीं तेल पवा रहे नहीं भी दे रहे, सामान खरीद रहे वह दे रहे, सरकार की फैक्ट्री है पैसे की, हमारे टैक्स तो दोगा, फिर देने है कैसे देर लेकर कहाँ जाएंगे उनना?
बिल्कुल। अपना टैक्स तो हो रहा है जी सारा सौदा। कहते जी जो सरपंच वाला चल रहा है जी, बहुत जोर शोर से चल रहा है पंचकूला में। लोग यह बात कह रहे हैं कि इतने
सबका नंबर पड़ेगा, सबका थारा भी पढ़ने वाला पत्रकार का भी, हाँ हम भी देखिए बोल का सरकार के खिलाफ।
<laughs> एक बात और कह रहे हैं जी कि इतने लाठियां सरपंचों को लग गई जितनी चडूनी यूनियन का लग गई है, इस बात में कितनी सच्चाई है?
देखो मैं इस बात का तो अपने जो हमारे कार्यकर्ता उनका धन्यवाद करूंगा। हमारे कार्यकर्ता शेरा जैसे हैं,
हाँ
डरका भाग देनी लग जा कितनी, ठीक है।
हाँ हाँ। हम्म
सरपंच बेचारे नवे थे, सरपंच के दो दो पछोड़िया पर लगे, सरपंच भाज लिए, सरपंच नवे थे।
हम्म हम्म
और जे दो चार बार और लड़ लगे नहीं पक्के हो जाएंगे, ठीक है।
हाँ हाँ।
तो नंबर सबका पढ़ना, सरपंचा का पढ़ लिया, औरा का पढ़ागा, सबका पढ़ागा, पत्रकारा का भी पढ़ागा।
अच्छा, दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम, उससे कितनी उम्मीद थी भाई किसानों का बालक है, किसानों के मुद्दे लेकर सरकार में आया था।
गद्दार गद्दार किसाना ने, लोगों ने वोट दी एंटी बीजेपी।
हाँ।
मैं गद्दार क्यों कह रहा, मेरे शब्द समझियो।
जी।
एंटी बीजेपी के बीजेपी रानी है, इन यो चौटाले का पोता इस पर पा दो, देवीलाल का पोता उस पर पा दो, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
देवीलाल के नाम पर वोट पा दी, देवीलाल का दूसरा रूप है, ऐसा चर्चा चली।
हम्म
लोगों की भावना का ठेस मार का, ठोकर मार का, ठोकर मार का, लोगों की भावना का ठोकर मार का, और गद्दारी इस करका है।
बहुत बड़ा प्रचार होया था इस मैटर को लेकर कि देवीलाल का दूसरा रूप।
अरे बीजेपी तो, तो एंटी दी थी, जे बीजेपी पे देनी होती फिर उसी बना दे देंगे,
हम्म
एंटी देती मारे पते मारी वोट लेगा, और उन्हें पा दी, मेरी वोट भी उसी पर गई थी। लेकिन दुख है इस बात का कि बीजेपी की झोली में गिर थी। Thank
BJP एक एक सवाल हो रहा है, आखिरी सवाल है चढूनी साहब मेरा, विपक्ष ने आप कितना कमजोर मानो, क्योंकि बीजेपी अपने सारे हथकंडे अपना रही है और कोई बोलने वाला नहीं है।
भाई मैं कह तो रहा अभी डरा रखे सारे, जौन सा बोलागा उसी पर कुंडी फसावांगे, वही जेल में जाएगा।
हम्म
दो ऑफर हैं, या तो मारे में आ जा तो मलाई है, या फिर दूसरे पास जेल है, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
मान लिया बेचारा कुलदीप बिश्नोई था, उसके अगर दो ऑफर रख दी भाई, या तो तो अपनी वह छोड़ दे पार्टी और मारे में आ जा, हम तना दोबारा एमएलए भी बनावा, चौधर भी रहा तेरी, और हम तना पूछते भी तने कहा थे कितना क्या कराया, ठीक है।
हाँ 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 हम्म
सारे खाते खुते कर दिए उसके, ब्लैकमेल कर लिया बेचारा, और क्या करा, मरदा क्या नहीं करता, छोड़ के उनका चला गया, इवन निर्दोष हो गया।
बिल्कुल।
सारे सारे का यही हाल है टोटला का। जौन साहब बीजेपी में चला गया, आप कत्ल करके बीजेपी में चले जाओ, ठीक है, बस वहां ऐसे जैसे गंगा नाली।
हाँ हाँ गंगा नहाया जैसा हो जैसे जी। अंत में Chadta Haryana के दर्शकों ने gurnam singh chaduni जी क्या संदेश देना चाहेंगे?
ये संदेश देना चाहेंगे हरियाणा वाला तो जाग जो, या तो पंजाब पहल करेगा या हरियाणा पहल करेगा, बदलाव तो नहीं स्टेट है करने वाले, बाकी तो जो है वो ज़्यादा बदलाव करने नहीं जानते।
हाँ हाँ बिल्कुल।
लेकिन हरियाणा और पंजाब ने दो स्टेट ऐसे हैं जिनके अंदर बहादुर लोग हैं, जिनके अंदर जुल्म के खिलाफ बोलने वाले लोग हैं।
हम्म
आप चाहे आज़ादी की लड़ाई में देख लो, चाहे या आंदोलन में देख लो, चाहे कहीं भी देख लो, सबसे पहला बदलाव नहीं चाहा।
हम्म
तो पंजाब वाला तो इलेक्शन हो लिया, पंजाब में जो कुछ हो रहा हो रहा, लेकिन हरियाणा के पास एक टाइम है।
बिल्कुल।
हरियाणा ने जो ने परंपरागत राजनीतिक पार्टियां चल रही है ना, इन जड़ा उखेड़ का इनकी इन नवा विकल्प देखना चाहिए।
ठीक है,
और अब की बार किसान सरकार, उस पर ध्यान देना चाहिए।
किसान
अगर दे लिया तो मैं लिख का दूं भी इनका बाल बिंगा नहीं हो सकता। मैं लिख का दूं कि सारे देश में उल्टा हो जाएगा बीजेपी का। यानी देश न विपत्ति ते निकालने का हरियाणा ना अगवानी करनी चाहिए। Thank you.
धन्यवाद। ये थे अपने साथ Sardar Gurnam Singh Chaduni जी, बेबाकी से अपने हर सवाल का जवाब दिया। Chadta Haryana देखने वाले सारे दर्शकों ने सोनू बुढ़ा खेड़ा, अजय बुढ़ा खेड़ा की राम राम, जय जवान जय किसान।